नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे राज्य सूचना आयोग के मनमानी के कारण किस प्रकार आवेदक को, शिकायतकर्ता को किन किन परेशानियों का सामना करना पड़ता है, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, जिससे आप लोग भी पहले से ही सतर्क सजग रहकर अपना आवेदन ससमय ठीक ढंग से कर सकें। मैंने एक प्रपत्र को तेरह दस उन्नीस को ही मांग किया था एक थाना अध्यक्ष के को, जिसमें द्वितीय अपील मैंने अट्ठाईस एक दो हज़ार बीस को किया था, जिसकी सुनवाई मैंने की और जिसमें आदेश भी प्राप्त हुआ था। यह उसकी कॉपी है, आप लोग देखेंगे, ध्यानपूर्वक देखेंगे, पूरा वीडियो को देखेंगे, तभी आप ठीक से आप समझ पाएंगे कि मामला कहाँ कहाँ सूचना आयोग में भी अटक सकता है। यह 2021 में आदेश पारित हुआ था, आप लोग देखें, जिसमें कुछ बिंदुओं पर मैंने आपत्ति जताई थी और प्रतिवादी की ओर से कोई उपस्थित भी नहीं हुए थे। इसके बावजूद भी बिना वांछित सूचना दिलाए राज्य सूचना आयोग द्वारा अपीलवाद को समाप्त कर दिया गया था और इसके बाद एक माह के अंदर सही सूचना प्रदान करने का आदेश देते हुए इस बात को समाप्त किया गया था तथा एक वर्ष पाँच माह आप लोग देखें, मैं टिक कर दिया है, हाईलाइटेड कर दिया है। एक वर्ष पाँच माह से अधिक का विलंब भी परिलक्षित होता है। इस विलंब के लिए भी दोषी लोग सूचना पदाधिकारी पर कोई फाइन नहीं किया गया था, कोई आर्थिक दंड नहीं लगाया गया था। लेकिन इसमें एक बात जोड़ दिया गया था कि यदि वांछित सूचना एक माह के अंदर नहीं दी जाती है तो अपीलार्थी इस संबंध में शिकायत वाद दायर कर सकते हैं। इस आदेश के बाद मैंने शिकायत वाद भी दायर किया है। अब ध्यान रखिएगा कि बिना प्रपत्र को का तो द्वितीय अपील हो नहीं सकता है, लेकिन मैंने द्वितीय अपील की सुनवाई के बाद मैंने इसमें शिकायत वाद धारा अठारह के तहत भी किया था। आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ, यह धारा अठारह के तहत शिकायत वाद किया था। आप लोग अच्छी तरह देखें, मैंने आयोग में स्वयं जमा कर इसे किया था, लेकिन आयोग में कुछ त्रुटियाँ होने के कारण मेरे आवेदन को वापस कर दिया गया है। आप लोग ध्यान रखें, वापस करने का <clears throat> कारण बताया गया है कि शिकायत आवेदन के साथ मूल सूचना आवेदन की छाया प्रति संलग्न स्व अभिप्रमाणित नहीं है। दूसरा, संबंधित लोक सूचना पदाधिकारी के समक्ष मूल सूचना आवेदन दायर किए जाने की पावती अथवा उसे डाक, कुरियर या अन्य संपुष्ट माध्यम से परीक्षित किए जाने वाली संबंधित साक्ष्य की छाया प्रति संलग्न नहीं है। इस विषय पर मैं कहना चाहता हूँ कि जब तक प्रपत्र को और डाक की रसीद मैंने नहीं दी तो यह द्वितीय अपील की सुनवाई कैसे हुई? द्वितीय अपील की सुनवाई भी हुई, द्वितीय अपील में आदेश भी हुआ, आदेश का भी पालन लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा नहीं किया गया और वांछित सूचना को छिपाने का काम किया गया और झूठा सूचना दे दी गई थी। इस प्रकार की परेशानी हम आवेदक शिकायतकर्ता को हो जाती है। अब आयोग की मनमानी, आयोग की उदासीनता के कारण पीआईओ का मनोबल बढ़ा रहता है, जिसके कारण वो लोग वांछित सूचना सौ समय नहीं देते, न तो आयोग के आदेश का पालन करते हैं। इसमें सबसे बड़ी वजह है कि आयोग खुद उदासीन है, जिसके प्रति हम लोगों को जागरूक होकर अब आयोग में भी ठीक से अपना पक्ष रखते हुए सुनवाई कर इसकी शिकायत आगे भी कर सकते हैं। तो आप लोग ध्यान रखेंगे, द्वितीय अपील के आदेश के बाद भी शिकायतवाद दायर कर सकते हैं और शिकायतवाद दायर करने समय भी द्वितीय अपील के आदेश के साथ साथ प्रपत्र का होना ज़रूरी है और प्रपत्र को जो आप डाक या कुरियर से जिससे माध्यम से भेजे हैं उसका स्लिप भी होना ज़रूरी है और वह शुल्क जो जमा किए हैं वह भी होना ज़रूरी है। इस प्रकार कहने का तात्पर्य मेरा यह है कि एक शिकायत, एक सूचना प्राप्त करने के लिए हम लोग बरसों लगा देते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी सूचना आयोग की उदासीनता के कारण, मनमानी के कारण लोक सूचना पदाधिकारी को न तो कोई डर लगता है, न भय लगता है, वो मनमानी ढंग से सूचना प्रदान करते हैं। जो सूचना हम लोगों को मात्र तीस दिन में उपलब्ध करा देनी चाहिए थी, वह आयोग भी कराने में असफल है। यह बड़ा दुख की बात है। इसलिए हम सभी भारतीयों को जागरूक होकर लगातार इसकी शिकायत आयोग के भी शिकायत करती रहनी चाहिए, जिससे हम लोगों को ससमय सूचना मिले और ससमय न्याय मिल सके। इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी अवश्य क्लिक कर लें, जिससे आप लोगों को भी साक्ष्य के साथ, सबूत के साथ जानकारी अधिक से अधिक हो सके और अपनी कमियों को दूर कर सूचना आयोग के खिलाफ भी आसानी से हम लोग शिकायत दर्ज कर सकें, जिससे लोक सूचना पदाधिकारी, प्रथम अपीलीय पदाधिकारी, आयोग के कर्मचारी को भी लगे कि अब जनता जागरूक हो गई है। जय हिंद।